हेलो दोस्तों, फाइनली हीरो कंपनी ने Hero Splendor 125 XTEC bike को लॉन्च कर दिया है इंडियन टू व्हीलर मार्केट में। और उसके साथ ही हीरो कंपनी ने न्यूली लॉन्च Hero Splendor में हमें दो डिफरेंट वेरिएंट्स भी ऑफर किया है, जिसमें से इसका जो पहला वेरिएंट है वो आता है ड्रम ब्रेक के साथ और इसका जो टॉप वेरिएंट है मतलब कि दूसरा वेरिएंट है वो आता है डिस्क ब्रेक के साथ। और इन दोनों ही डिफरेंट वेरिएंट की जो प्राइसिंग है वो भी हमें डिफरेंट डिफरेंट ही देखने को मिल रही है। और अगर इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं इन दोनों ही डिफरेंट वेरिएंट की प्राइसिंग की, तो Hero Splendor के बेस वेरिएंट मतलब कि ड्रम ब्रेक वाले वेरिएंट की स्टार्टिंग एक्स शोरूम प्राइसिंग है तिरासी हजार तीन सौ अड़सठ रुपए और उसके साथ ही इसके टॉप वेरिएंट की स्टार्टिंग एक्स शोरूम प्राइसिंग है सत्यासी हजार दो सौ अड़सठ रुपए। और ये जो टॉप वेरिएंट है उसमें कंपनी ने डिस्क ब्रेक भी ऑफर किया है, इसी वजह से इसकी प्राइसिंग हमें ज्यादा देखने को मिल रही है। और इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं Hero Splendor 125 cc bike की लुकिंग और डिजाइन की, तो यह बाइक हमें डिसेंट लुक में ही देखने को मिल रही है और ओवरऑल इसका जो लुक है डिसेंट और काफी अच्छा भी निकल के आता है। और इसकी जो लुकिंग और डिजाइन है ना वो कुछ हद तक तो सिमिलर ही देखने को मिल रही है हमें हीरो कंपनी के एच एफ डिलक्स के जैसे। हीरो कंपनी ने इस बाइक के फ्रंट सेक्शन में हमें एलईडी हेड लाइट ऑफर करी है और उसके साथ ही इसमें एलईडी सिग्नल टर्न इंडिकेटर्स भी देखने को मिल रहे हैं, मतलब कि इसमें और एलईडी सेटअप ऑफर किया गया है जो कि काफी अच्छी बात है। और इसमें जो कंपनी ने outer rear view mirrors use किया है वो भी हमें डिसेंट डिजाइन में ही देखने को मिल रहे हैं। अप स्वेप्ट हैंडल बार देखने को मिल रहा है। और उसके साथ ही अगर हम लोग बात करते हैं इस बाइक के मिड सेक्शन की, तो हीरो कंपनी ने इस बाइक में हमें सेम डिजाइन में ही फ्यूल टैंक ऑफर करा है एच एफ डिलक्स के जैसे, पर डेफिनेटली हीरो कंपनी ने इसमें न्यू ग्राफिक्स का यूज भी किया है। और इसमें सिंगल एंड कंफर्टेबल सीट भी देखने को मिल जा रही है और उसके साथ ही इसके पीछे के साइड में कंपनी ने ग्रैब रेल भी ऑफर करा है। और बात कर लेते हैं इस बाइक के रियर सेक्शन की, तो रियर सेक्शन में हमें टेल लाइट देखने को मिल रही है और उसके साथ ही कंपनी ने इसमें सिग्नल टर्न इंडिकेटर्स भी ऑफर करा है। तो ये सभी तो हो गए Hero Splendor 125 बाइक के बेसिक फीचर्स। और इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं इस बाइक के की फीचर्स की, तो हीरो कंपनी ने इस न्यूली लॉन्च बाइक में हमें fully digital instrument cluster offer करी है, जिसमें डेफिनेटली हमें काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे इस न्यूली लॉन्च बाइक से रिलेटेड, जैसे कि speedometer, odometer, tachometer, fuel indicator, gear indicator, travel distance और भी काफी सारे फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। तो इन सभी फीचर्स के साथ इस बाइक का जो ओवरऑल लुक निकल के आता है वो सच में काफी अच्छा होने वाला है। और इसके बाद फाइनली बात करते हैं Hero Splendor 125 बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशंस की, तो हीरो कंपनी ने इस न्यूली लॉन्च बाइक में हमें 124.7 सीसी का इंजन ऑफर करी है और ये पावरफुल इंजन है जो कि हमें जनरेट करके देता है 10.7 bhp का पावर और उसके साथ ही 10.6 न्यूटन मीटर का पीक आउटपुट टॉर्क भी प्रोड्यूस करता है। डेफिनेटली यह इंजन में बेस्ट परफॉर्मेंस भी प्रोवाइड करेगा और उसके साथ ही कंपनी ने इसमें 5 स्पीड मैनुअल गियर बॉक्स भी ऑफर करा है। तो डेफिनेटली पावर एंड परफॉर्मेंस तो हमें अच्छी खासी ही देखने को मिलने वाली है। और हीरो कंपनी की Hero Splendor 125 बाइक हमें लगभग अड़सठ किलोमीटर पर लीटर का माइलेज भी प्रोवाइड करेगी। कंपनी यह क्लेम करती है कि यह बाइक हमें मैक्सिमम माइलेज प्रोवाइड करेगी।
और वैसे भी हीरो कंपनी की Hero Splendor बाइक का इंडियन मार्केट में हमें अच्छा खासा डिमांड भी देखने को मिल जाता है, क्योंकि यह बाइक अफोर्डेबल प्राइस रेंज में लॉन्च होती है और लुकिंग और डिजाइन भी अच्छी खासी है, साथ ही अच्छा खासा माइलेज भी प्रोवाइड करती है। और इसके बाद अगर हम लोग बात करते हैं इस बाइक के हार्डवेयर कॉन्फ़िगरेशंस की, तो हीरो कंपनी ने इस न्यूली लॉन्च बाइक में हमें अलॉय व्हील्स ऑफर किया है जो कि हमें ब्लैक कलर में देखने को मिल जा रहे हैं। और इस बाइक की ब्रेकिंग ड्यूटी हैंडल की गई है डिस्क ब्रेक के द्वारा और ड्रम ब्रेक के द्वारा। इसके बेस वेरिएंट में कंपनी ने ड्रम ब्रेक ऑफर किया है और इसके टॉप वेरिएंट में हमें डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है। और इन दोनों ही वेरिएंट की प्राइसिंग भी डिफरेंट डिफरेंट है। और ब्रेकिंग के साथ साथ कंपनी ने बेस्ट सस्पेंशन ड्यूटी भी ऑफर करी है, क्योंकि इस बाइक के फ्रंट सेक्शन में हमें टेलीस्कोपिक फॉक सस्पेंशन देखने को मिल रहा है और रियर सेक्शन में spring coil shock absorber suspension offer किया गया है। और ये दोनों ही बेस्ट सस्पेंशन हैं जो कि हमें इस बाइक में comfortable and smooth riding experience provide करेंगे। तो इन सभी फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस के साथ हीरो कंपनी ने एक और नई बाइक को लॉन्च कर दिया है इंडियन टू व्हीलर मार्केट में। और डेफिनेटली हीरो कंपनी ने Hero Splendor में एक अपग्रेड किया है इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस पर। और आपको हीरो कंपनी की 125 सीसी वाली बाइक कैसे लगी comment करके जरूर बताएं। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको यह वीडियो और या इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको ऐसी ही अपडेट्स और इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। So yeah thank you for watching.